देखें देवी पारवती महादेव बारात लेकर आ गए हैं जब महादेव विवा के लिए दक्षन में होंगे तो देवताओं का शक्ति स्थल कैलाज रक्षा से रिक्ष होगा ऐसे शुबल सर पर महादेव को मा दोंगम है शिवशक्ति का मिलन पुनह सई ओगा मिटे सब पीरा न रहे भी ओगा कैलाश गण इत जुमे गाएं माता को भी सब देवी सजाएं कम्हा और विश्रू देव भी उपस्थिता महादेव से अपना भय प्रतीक्षा आज का जानन भी देखो हर शाय माता पेता को जब हरित्रा लगाए जय गणिश जय गणिश जय गणिश देवा माता जाती बार हती पिता महादेवा जय गणिश जय गणिश जय गणिश जय गणिश देवा मता जाती बार हती पिता महादेवा महादेव करें तो करें विवा उससे हम है क्या पिता श्री महादेव महादेव का विवा ही तो अस्त्रे हमारा जो हम असूरों को देवताओं से मख कराएगा संसार की रक्षा छोड़ भोग विलास में लिप्त रहने वाले देवताओं से अपनी रक्षा के लिए श्रम करने के लिए विवश हो जाते हैं हम लोग इसका मूल कारण जानते हो त्रीदेव क्योंकि त्रीदेव उन दुरबल देताओं की शक्ति बन जाते हैं किन्तु अब इस विवा की आर में देवताओं की शक्ति के श्रोत को ही चिल लेंगे हम और उन्हें मुक्त कर देंगे उनके दाइत्तों से देवताओं की अनुची दम को तोड़ेगा ये दंबासुर दंबासुर केंतु पिताश्री असुर गुरु शुक्राचारी है इसकी अनुमति देंगे मुद्धी भ्रेश्ट हो गई है उनकी वो असुर गुरु होकर भी महादेव के तप में लीन है वो हमारा मार्ग दर्शन करने की योग्य नहीं हमें उनके सुजावों की अवश्चक्ता नहीं हम स्वयम अपना मार्ग नियक करेंगे और समस जगत पर अपना अधिपत्ते स्थापित करेंगे जो आज तक ना हो सका वो आप कैसे करेंगे पिताश्री पलवान है प्राकर्मी है माया भी है कें तो दूर दर्शिता की कमी है मेरे पुत्रों में सुनो पुत्रों जब देवादी देव महादेव विभा के लिए तक्षन में होंगे तो देवताओं का शक्ति स्थल कैलाश सुरक्षा से रिक्त होगा ऐसे शुबवसर पर हमें कहां होना चाहिए पुत्रों कैलाश कैलाश पर विजय पाते ही समस्त ब्रह्मान पर आदि पत्त्यस थापित होगा हमारा देवल हमारा महादेव महादेव को मादोंगा मैं वो कैलाश से जाएंगे अवश्य किन्तों लौट नहीं पाएंगे मैं कैलाश पर प्रतिश्टित होकर देवताओं को ऐसा पाठ पढ़ाओंगा कि सदे सुनन रहेगा उने क्योंकि दंबा सुरका दंभी उसकी शक्ति का स्थम्भ है अधिय। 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 पुर्न रॉप्षे बारादी लेएंग अधिय। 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 गनेश। प्रस्थान करने का समय हो गया है गनेश। और तुम अभी तक त्यारी हो रहे हो। आप तो सजिदी हो गया। गनेश। भला मुझे क्यों समय लगेगा। क्योंकि विवाहर तो हमारे माता-पिता का है न। चलो अब शीखर चले हाँ बया चलते है अब चलो भी गणेश चलो आओ पूफा जी बुवा जी कहा है श्त्रियों को सज्जित होने में अधिक समय लगता है गणेश हाँ ना अब किसी को तो बारात की शुभा बढ़ाने के लिए सज्जित होना होगा ना आप सब का स्वागत है सत्य कहा बुवा जी आपका सौंदर्य अनुपम है परन्तु वर कहीं नजर नहीं आ रहे हैं उन्हें भी सज्जित होने में समय लग रहा है क्या मैं तो कब से तयार हूं ना रहे हैं आप से तयार है यह क्या पिता श्री आप अभी तक तयार नहीं हुए पुत्र मैं तो ऐसे ही तयार हूँ क्या आप विवाह में ऐसे ही भस्म लगा कर जाएंगे इसी वेश भूशा में जाएंगे हाँ पुत्र पूर में देवी सत्य और पार्वत्य के साथ विवाह के लिए ऐसे ही गया था मैं पिता श्री इस बार तो कुछ परिवर्तन हो सकता है ना मैं उच्चित कह रहा हूँ ना मामा जी उच्चित है गनेश महादेव पूर्व में बारात लेकर तो आप ऐसे ही गये थे परन्तो वहाँ आपने अपना मनोरम रूप भी दोधारन किया था हाँ वो देवी मैना के कारण करने पर विवश हो गया था किन्तु उस बार तो रूप धनने का कोई कारण भी नहीं नानी जी के कारण? हाँ पत्र तुम्हारी नानी ने जब इन्हें इस रूप में देखा तो सशंकित हो उठी और देवी पार्वती से इनका विवा करने से मना कर दिया परन्तो मेरे आग्रया करने पर जब इन्होंने अपना दिव्य मनोरम रूप धारन किया थाप कहीं जाकर तुम्हारी नानी ने शादी के लिए हाँ कहा था पिताश्री हमें भी दिखाईए ना अपना दिव्य मनोरम रूप हम उनसे वंचित क्यों रहे हाँ पिताश्री मां भी आपका दिव्य रूप देखर प्रसन्न हो उठेंगे नहीं पुत्रकार्टिके नहीं गणेश मैंसे ही जांगा हम पूर से ही विलंब हो रहे हैं अब मैं वस्त और परिधान में अपना और समय नहीं गवा सकता गणेश प्रतीद होता है पिताश्री इतनी सरल्दा से नहीं मानने वाले हैं हाँ भाया किन्तु हम भी उनके ही पुत्र हैं हम भी उने विवश कर देंगे इसका कोई न कोई उपाय तो अवश्य होगा शीक्र हमारी बुद्धी को कोई युक्ती अवश्य प्राप्त होगी आँ गणेश जब तक पिताश्री अपने रेश्मी बस्त्र और आभूशन धरण नहीं करेंगे हम उन्हें विवाव मंडप में स्थेती नहीं होने देंगे रिशिवर अत्री देवी अनूसुगे प्रणाम रिशिवर प्रणाम माता आप उन्ह भूल गए प्रभू वदू के विवाका जोड़ा, सुहाग सिंधूर, मंगल आभूशन एवं फेरे लेते समय वदू के भाई के द्वारा जो धान के लावा का छिड़काव किया जाता है सभी वर पक्ष से ही आता है धन्यवाद देवी देवी अनूसुया अब महादेव के आर्तिकर इस बारात का मंगल आशिश कीजिए आर्तिकर देवी आर्तिकर इस जाता है झाल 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 झाल